लगा और ये बढ़ने लगे आगे की, ऊपर की तरफ। और ऊपर की तरफ जाते जाते इन लोगों ने इन लोगों ने 1535 में दीव पर कब्जा कर लिया। दीव, दमन एंड दीव का नाम सुना है ना, दीव पर कब्जा कर लिया इन लोगों ने साथियों। और उसके बाद चार साल बाद ही इन्होंने कब्जा कर लिया किस पर? दमन पर। दीव और दमन दोनों को कैप्चर कर लिया इन इन भेड़ियों ने, इन लुटेरों ने। और उस समय इनका एक जो गवर्नर था, जो वायसरॉय था, उसका नाम क्या है? वो नुन्नू, नुन्नू था उसका नाम, आप याद रखना, नीनो दा कुन्हा। उसका नाम क्या था? नीनो दा कुन्हा। नुन्नू ने इतनी बड़ी बड़ी जगह कैप्चर करवा दी साथियों। उसके बाद चलते हैं, एक बात आपने नोटिस की होगी, इन्होंने ये सब एस्टेब्लिशमेंट करते टाइम, ये इंडिया का मैप है नीचे का, ये जो एरिया है हमारा, ये वेस्टर्न घाट का एरिया है साथियों, ये यहीं पे है, केरला, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा। तो इन्होंने लगभग ये पूरा वेस्टर्न कोस्ट यानी पश्चिमी तट पर पूरा कब्जा कर लिया। और यही तो मेन मार्ग था साथियों ले जाने का पानी के जहाज से मसाले। बहुत दिमागदार थे, एंटरप्रेन्योर थे उस टाइम के। उसके बाद आते हैं, देखते हैं कि ऑलमोस्ट सारा वेस्टर्न कोस्ट इन्होंने कैप्चर कर लिया। 1582 में क्या होता है साथियों, जब ये लोग वहां जा जाकर मसाले बेचने लगे, वो कह रहा कि मेरे को काली मिर्च दे दे। उसने कही कि काली मिर्च, काली मिर्च तो तीस रुपए की है एक। मैंने कहा यार क्यों इतना वो कर रहे हो यार, दे दो थोड़ा सस्ता। नहीं, तीस की है। और वो तीस में उनको खरीदनी थी, क्यों? जबान पर चटपटा चाहिए था ना, उनको तो आदत पड़ी थी चटपटे की, तो इसलिए तीस में खरीदी। वो कह रहे यार ये इतना महंगा मसाला कैसे बेच रहे हैं। तो अंग्रेजों के मुंह में ऐसे लार टपक गई, अंग्रेजों की, उन लुटेरों की लार टपक गई साथियों। और जब किसी की लार टपक जाती है तो उसका मन ललचाता है। मन ललचाया जब अंग्रेजों का, तो इंग्लैंड से एक भिखारी को कोट पैंट पहना के टाई लगा के भेज दिया भारत में कि भाई सब लोग कहते हैं भारत सोने की चिड़िया है, भारत सोने की चिड़िया, देख के तो आओ कैसी सोने की चिड़िया है। राल्फ फिच को 1582 में भेज दिया साथियों ब्रिटिश कंपनी ने, यानी ब्रिटिश की जो वहां पर क्वीन थी एलिजाबेथ, उन्होंने जब उन्होंने भेज दिया 1599 में एलिजाबेथ ने एक चार्टर पास किया, वो किस पे? राल्फ की रिपोर्ट पे। जो राल्फ आता है ना, राल्फ आया 1582 में, उस समय किसका दरबार था भारत में? अकबर का। अकबर के दरबार में वो आया, खूब तेल पानी लगाई, उसके पैर दबाए, गुरुजी एक छोटी सी फैक्ट्री, गुरुजी है कोई फैक्ट्री नहीं है इधर।